तो ये है फ्लोटिंग टेबल, देख रहे हो कैसे हिल रही है एकदम, है ना। लोग इसे Anti gravity के नाम से बता बताकर बेवकूफ बनाते रहते हैं, लेकिन मैं आज इसके पीछे की साइंस समझाता हूं। सर इसको अपने हाथ पे रखो, इससे है ना हम टेंशन भी समझेंगे, स्ट्रिंग में टेंशन कैसे आती है। देखो ये मेरा चश्मा है, मैं इसको इसके ऊपर रख दे रहा हूं, फिर भी ये धागे देखो हल्के से मुड़ रहे हैं ना, ये तो समझ में आ रहा है इन धागों पे नहीं टिक रही है, टेबल का जो टॉप है। तो ये टिक किस पे रही है भाई साहब? ये जो नीचे देख रहे हो ना छोटा सा धागा, इसका ही कमाल है पूरा। ये चश्मा का जो वजन है इसी पर टिका हुआ है। यानी कि आप सब जानते हो स्ट्रिंग में जो टेंशन होती है वो इंटरनल फोर्स होता है एक तरीके से। तो अगर मान लो धागे में टी वन टेंशन इधर लग रही है तो टी वन इधर ही लग रही होगी, इक्वल टेंशन लग रही होगी, और यही टेंशन ना एम जी फोर्स को बैलेंस करने की कोशिश कर रही है, इसलिए ये नीचे नहीं गिर रहा, मतलब जो चश्मे का वेट है उसको। इसी तरीके से हम फिजिक्स एक्सपेरिमेंट के साथ पढ़ते हैं। तो मैंने आप लोगों के लिए एक सरप्राइज रखा है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर सकते हो, वहां मैं फ्री पढ़ा रहा हूं एकदम, और कमेंट सेक्शन में भी।